जय हिंद everyone, welcome to our English journey. उम्मीद है सब बढ़िया होंगे। चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। थंबनेल में आपने पढ़ तो लिया होगा कि आज हम क्या सीखेंगे। आज मैं शुक्रिया करने के कुछ अलग words आपको सिखाऊंगा ताकि आप अपनी वोकेबुलरी और पर्सनैलिटी दोनों को इम्प्रूव कर सके। आपने thanks, many thanks, thanks a lot, thank you very much, ये सारे words अब तक use किए होंगे। आज से ये बंद करो और कुछ नया सीखो एडवांस लेवल में, लाइक अ प्रो। आप thanks की जगह it's a very kind of you, I really appreciate it, I am so grateful, a million thanks to you, I really appreciate your help, you are a life saver. आप इनमें से कुछ भी सिचुएशन के अकॉर्डिंग use कर सकते हो। तो अब से thanks word भूल जाओ और ये words कहना शुरू कर दो, फिर देखो आपका कमाल। अब आते हैं अपने दूसरे पॉइंट पे, आई I mean mean, दूसरे वर्ड पे जो हम हमेशा से गलत बोलते आ रहे हैं, और वो है sorry. Sorry का एक्चुअल मीनिंग कुछ और है और हम उसे किसी और चीज के लिए use करते आ रहे हैं। Sorry का एक्चुअल मीनिंग है खेद, ना कि मुझे माफ कर दो। हमने अक्सर मूवीज में देखा है कि जब भी ऑपरेशन थिएटर में कोई पेशेंट मर जाता है तो डॉक्टर बाहर आकर पेशेंट के रिलेटिव को कहता है I am sorry, मैं उन्हें बचा नहीं पाया। तो क्या उसका मतलब आप ये निकालोगे कि डॉक्टर की गलती से वो पेशेंट मर गया? नहीं, बिल्कुल नहीं। बल्कि उसका असली मीनिंग तो ये होगा कि डॉक्टर कहता है मुझे खेद है कि मैं पेशेंट को बचा नहीं पाया। सो चलो अपनी गलती सुधारते हैं और sorry की जगह एक्चुअल वर्ड कौन सा use कर सकते हैं वो सीखते हैं। फर्स्ट है माय अपोलोजाइज, मतलब कि मुझे क्षमा कर दो। सेकंड है उप्स या फिर वुप्स, छोटी सी गलती के लिए ये वर्ड आप use कर सकते हो। थर्ड है my bad, अपनी गलती स्वीकार करने पर आप ये वर्ड use कर सकते हो। दूसरे कुछ ऐसे words है जैसे कि ever so sorry, I take full responsibility, I was wrong on that, I hope you can forgive me. ये सारे words सिचुएशन के अकॉर्डिंग आप use कर सकते हो और अपनी गलती को सुधार सकते हो। That's all for now. अगर video से कुछ नया सीखने को मिला तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। फिर मिलेंगे ऐसे ही कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक भारत माता की जय।